नमस्कर अब सभी को एक बार जादा से जादा संख्या में लोग जुड़ जाएं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर जो आ रही है सूत्रों के हवाले से की सतिंदर सिंग उर्फ गोल्टी बराड जो की सिद्धु मुसेवाला के मर्डर की जिसने जिम्मेवारी ली थी जो की लो वेबसाइट दावा कर रही है बाहर की एक वेबसाइट है जिस पर ये पुष्टी तो हाला कि अभी अधिकारिक तोर पर इस चीज की पुष्टी तो नहीं हुई है लेकिन बताया जा रहा है कि कैलिफोर्निया के फ्रेस्नों में जो है गोली बारी हुई जिसमें दो लोगो पर जो है गोली चली है जिसमें से एक गोल्टी बराड बताया जा रहा है गोल्टी बराड की अगर बात करे सतिंदर सिंग और गोल्टी बराड गेंस्टर लौर्स बिश्नोई का करीबी है वह पंजाब में चलाए जा रहे रंग दारी रैकेट में भी शामिल रहा है उस पर यूद कॉंग्रेस के नेता गुरलाल पहलवान की हत्या में शामिल होने का भी आरोप है और ऐसे में थोड़े ही टाइम पहले आप लोगों को पता है कि किस तरीके से गोल्डी न हवाले से ऐसी खबर आ रही है कि कैलिफोर्निया में गोल्डी बराड पर गोली बारी होती है जिसमें दो लोगों को गोलिया लग जाती है जिसमें एक गोल्डी बराड बताया जा रहा है और बताया जा रहा है कि गोल्डी बराड मर चुका है हाला कि अधिकारिक तोर पर ज टूजडे को शाम को जो है फ्रेस्टों में कैलिफोनिया के फ्रेस्टों में टूजडे को शाम को जो है गोली बारी होती है जिसमें दो लोग दो लोगों को जो है गोलिया लगी थी जिसमें एक बताया जा रहा है कि गोल्डी बराड है और बताया जा रहा है कि कोई पवित्र मुसेवाला की हत्या को बदले की कारवाई बताया था और सिद्धू मुसेवाला की हत्या की जो है जिम्मेवारी भी ली थी उसके मिताब उसके मुताबिक सिंगर मुसेवाला अकाली दल के नेता विकी और उसके चचेरे भाई गुरलाल बरार की हत्या में शामिल था 33 साल के मिदुखेडा की 7 अगस 2020 को मुहाली में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी जबकि बराड की हत्या चंडीगर में एक डिस्क के बाहर की गई थी और इसी के बदला लेते हुए जो है गोल्टी बराड द्वारा सिंगर सिधु मुसेवाला को मारा गया था ऐसा उसने कहा थ है कि गोल्टी बराड पर भी जो है गोलिया चली है और उसकी मौत हो चुकी है लेकिन अभी तक इसकी कोई भी पुष्टी हाला की नहीं हुई है एक बर फोटो भी जो है हम आपको गोल्टी बराड की दिखाना जाएंगे फिलाल बताया जा रहा है कि काफी राउंड फाइर करने वाला है गोल्टी बराड जिसने सिद्धू मूसे वाला पंजाबी सिंगर वे कॉंगरसी नीता सिद्धू मूसे वाला की मौत की जिम्मेवारी ली थी जी हां इसका असली नाम भी हम आपको बताएंगे आप सभी लोगों से अपील वीडियो को शेर जरूर करें और क्य नहीं और साथी साथ कमेंट सेक्षिन में अपनी राएं जरूर दे आप लोगों ने देखा किस तरीके से जैसे जैसे इलेक्शन का टाइम नजदीक आ रहा है इस तरीके ये खबरे भी जो है वो काफी जदा फैलते नजर आ रही है कल जो करनाल में भी गोली चली उसमें भी बताया जा रहा है कि दिलेर कोटिया का हाथ बताया जा रहा है कि उनकी दिलेर कोटिया की तिरफ से उस लड़के को जो कि कली रमन का रहने वाला था उसे पहले धमकी आ चुकी थी ऐसा कहा गया है हाला कि इसकी कोई भी पुष्टी अभी तक नहीं हुई है गोल्डी बराड हुई कैलिफॉर्णिया के फ्रैंसों में जो है फ्रैस्नों में जो है गोली बारी लगातार होई जिसमें गोल्टी बराड्य दी शामिल था और गोली बराड़ पर भी जो है गोली अ बरकर गोल्डी बराड पर दृए हो